नमस्कार दोस्तों हमारे चनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है दोस्तों गर्मियों में बाहर का खाना कई बार सेहत को महगा पर सकता है और इसलिए आज की इस खास वीडियो में हम आपके लिए लेकिया हैं कुछ ऐसे जबरदस नुस्खे और उपाए जिनके सहायता से आप इन गर्मियों में बच सकते हैं पदार्थों में जल्दी खराब होने की आशंका बड़ी रहती है ऐसे में कई बार घर में बना खाना भी बहुत जल्द ही गर्मियों में खराब हो जाता है इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि अगर गर्मियों के फूड पॉइजनिं है नीमबू जी हाँ नीमबू में एंटी इंफ्लमेंटरी एंटी बैक्टीरियल और एंटी वाइरल गुण मौजूद होते हैं इसलिए इसे पीने से फूड पॉइसनिंग वाले बैक्टीरिया मर जाते हैं आप खाली पेट नीमबू पानी बना कर भी पी सकते हैं या फिर तो गर्म पानी में नीमबू नीचोड कर भी पीरी सकते हैं वही दोस्तों अगला है सेव का सिरका जी हाँ सेव के सिरके में मेटाबॉलिजम रेट को बढ़ाने वाले तत्व होते हैं खाली पेट इसका अगर आप सेवन करते हैं तो यह है खराब बैक्टीरिया को मारने में महदगार साबित होता है अगली चीज है तुलसी दोस्तों तुलसी में मौजूद रोगाण रोधी गुण सुक्षम जीवो से नड़ते हैं तुलसी का सेवन आप कई तरह से कर सकते हैं एक कटोरे दही में तुलसी की पत्तियां काली मेर्चो थोड़ा सा नमक डाल कर अगर खा लेंगे और पानी या चाय में भी तुलसी की पत्तियां डाल कर पीलेंगे तो इससे आपको फूड पॉईजनिंग का खत्रा बिल्कुल भी नहीं होगा वहीं दोस्तों अंगली चीज है दही जी हाँ दही एक प्रकार का एंटुबाइटिक होता है इसमें थोड़ा सा का नमक डाल कर अगर आप इसे खाते हैं तो इससे भी आपको बहुत फाइदा होगा अगला है लहसून लहसून में एंटी फंगल गुण होते हैं आप सुभा खाली पेट लहसून की कच्ची कलियां पानी के साथ खा सकते हैं इससे आपको बहुत अधिक राहत मिलती है दोस्त झाल झाल